तो हम पिछली वीडियो में पढ़ लेता है आपका गॉल्जी अपरेटस तो उसमें जो लास्ट पॉइंट था वो डंग से नहीं उपायाता है इसमें यह था कि आपको जो सिंथेसिस जो गॉल्जी बॉड़ी आपका एक तुक क्या करता है पैकेजिंग प्रोटीन को पैक करे है वो एहसा इस्ट्रक्शर होता है वैसिकल की तरह स्ट्रक्शर होता है त्विल्कुल गॉल ठीके और यह भी मीउली यह वी आपका गॉल्जी देखे से ही बना होता है ऑप prohibited नहीं होता है इसमें क्यों होती है इसके आपकाสदे के हैं अपने हें इसके लावा प्रोटीन की इसके लभाव मुनें होता है कि से अबी इस मैक्रो मॉलेक्यूल होते हैं वो इनको तोड़ देता है ठीक है तो लाइसोसोम सब मैक्रो मॉलेक्यूल को किसकी मदद से वाटर की मदद से तोड़ता है तो जो लाइसोसोम होता है वो बेसिकले उसके अंदर क्या परजेंट होता है आपका हैड्रोलाइटिक एंजाइम ठीक ह तो अलग होता है थोड़ा ईसमें एंजाइम प्रजेंट होता है टोड़ने में इसका एक काम और होता है कि आपकी सेल में जो पैथोजन्स या लाइसोसोम को निगल जाता है कभी कभी आपका 10 लग पूछा जा सकता है तो कहा जाता है इसको कभी-कभी यह क्या कर देता है गलती से अपनी ही इसल को निगल जाता है जिसमें यह रह रहा है ठीक है इसका क्या होता है कि जो जर्म पैसोजन वाली सेल है जैसे वायरस बैक्टीरिय जो भी बॉड़ी के अंदर आएंगी उन सेल्स को खाना लेकिन कभी- सिर्पों स्साइड भूरैख बैगा है एक फिक है किससे हैं गॉल्सॉट एफ परिटर से बना है इसके अंदर है क्या है डिले जिदर है में काम किया है मैक्रो मॉल्कुल को स्मॉल मॉल्कुल में तोड़ना इसके आरवा दूसरा काम क्या है पहला काम इसको ब्रेकडाउन दूसरा काम में इसका जो सैल आएंगी पैसुजर्जन्स की टॉण वगरा उनको मानना और कभी कभी क्या अगड़ देता है उनकी जगे अपनी सल को माण द है बिसलुन नाम के होता है लेकिन जो नैयनटी परसेंट एरिया है वो व्यक्यूव से कवर होता है इतना बड़ा वैक्यूव होता है निद्यान में रखना है प्लांट सल में ज। एक थहली होती है प्लन मतलब केविटी खाली जग से है के विटी जो घिरा हुआ है यह के विटी है पूरी यह वैक्यूल है यह थेली है यह 90 परसेंट भाग में होता है सेल के प्लांट में एनिमल में बहुत चूटा कुछ है भी नहीं यह लगा रहो और वैक्यूल का काम क्या है एक तिसमें water परजस्ते होता है इसमें molecule आयेंज हो इसमें excretory material जो waste प्रॉडक्ट है वह भी सही के अंदर होंगे सारह मतियल को मपनेवारेज़्स सक्कूल होता है और च्वयक्यूल हुता है इसको बोलते हैं लेयर जिख नशेर बेने मुस्ट लेयर दोनोगेए तो इन वह ब्लांट वेक्यूल है वो आपका 90% एरिया कवर करता है तो जैसे हमने प्लाजर मेंबरेन में क्या पढ़ाता है कि डिफ्यूजन अगेरा ट्रांसपोर्ट कैसे होता है सेल की बाहर अंदर तो यहां पर टोनोप्लास हेल्प करता है ठीक है आयन्स को ट्रांसपोर्ट करने में बाहर और यह टोनोप्लास की जो लेयर है यह मदद करती है कैसे करती है देखो और इसमें जो ट्रांसपोर्ट भी होगा वह क्या होगा अगेंस्ट Gradient Concentrated Gradient मैंने पढ़ाया था आपको essions tentangto gradient कैसा होगा against concentrated gradient मलब कम से ज़्यादा की or transfer कम से ज़्यादा की और मतलब energy लगेगी क्योंकि usually क्या होता है concentrated gradient होता है transfer मतलब ज़्यादा से कम की और लेकिन ही आपी क्या आप और yön어 against उल्टा हो गया जासर बन में आपको बताये है था एक्टिम में और तो यह मॉलेक्यूल की बहार होगा यहां पर molecule क्या होंगे कोई molecule है तो वो कम मात्रा में है और यहाँ वो molecule ज्यादा मात्रा में है फिर भी transfer क्या होगा इधर से अंदर क्यों होगा आई बाद समझ में जो tonoplast layer है जैसे plasma memory थी वही आप यहाँ पर tonoplast layer है वैसे ही तो यहाँ पर cell के बाहर से वैक्यूल के अंदर cell के अंदर से वैक्यूल के अंदर transfer हो रहा है cell के अंदर से यह cell है पूरी और उसके अंदर वैक्यूल है तो cell के अंदर से वैक्यूल के अंदर transfer हो रहा है लेकिन कैसे transfer हो रहा है against concentrated gradient मतलब कम से ज़्यादा की और कोई भी molecule कम से ज़्यादा की और मूब करेगा इसलिए जो साइटो पोज आपका वेक्यूल है उसकी कंसेंट्रेशन क्या रहती है हर मॉलेक्यूल के लिए ज़्यादा होगी क्योंकि यह जब कि टोनोप्लास्ट लियर है यह क्या करवाएगी इससे एक्टिव क्या कराएगी एक्टिव को और मैंने क्या बोला है ध्यान से देखऊ जबागे ड़ान से बनाना कि इसको साचा yap कि परा यूरayan अब मैंने बोला है यह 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 हूं मैंने क्या नहीं कि जो आइन मेंस यह है और इसकी अंदर वह बहुत आयान है لेकिन फिर भी ट्रांस्पर कैसेव रहा है इधर सय जादा से भाहर की तरह आना चाहिए था महला साइटो प्लाजमा में आना चाहिए था वेक्विल के अंदर से लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है वार कि अंदर ही की तरह मुव करेगा ठीक है तो ऐसे आपका Amoeba हो गया प्रोटिस्टा हो गया जिसमें वह 25 पर्जेंट होते है तो Amoeba मे तो इस भॉम में भी होते है जैसे आपने देखा होगा Amoeba ये Pyrimesium Food financial Niye Pyrrimecium प्रोटिस्टा आपने Pyrrimecium देखा होगा तो Pyrrimecium कुछ इस तरीके से structure होता है उसका इस तरीके से structure होता है paramecium का तो उसमें जो vacule होते है वो food vacule होते है ज्याद़ है छोटे छोटे होते हैं लेकिन food मला उनके अंदर food होता है अमीबा ऐसे होता है पारमेशियम और वो जैसे भार खाना या इसको निगल जाते हैं ऐसे अंदर ले लेते तो ऐसे food vacule बन जाते है त लेकिन जो प्लांट में होंगे vacule उनका काम बहुत ज्यादा काम है स्टोरिज का वाटर स्टोरिज आयन स्टोरिज और इसके अलावा वेस्ट प्रोडेक्ट का भी स्टोरिज करके रखता अपने पास फिर उनको बाहर फिंग ने मदद करेगा तो इसमें बहुत थारे काम है प्लांट में ठीक है तो यह आप पढ़ लिए ना वेक्ट्व के बारे में प्लांट में ही परजेंट होगा यह में अनिमल में तो है भी नहीं अप फिर थोड़ा सा किसमें होता है आपका प्रोटिस्टा में अपने फाइलम पहले पढ़ जोगे तो प्रोटिस्टा में और थोड़ा इसमें अमीबा में थोड़ा सा प्रजेंट होता है वेक्ट्व में प्लांट में 90 परसेंट जो एरिया है प्लांट को उसमें वेक्ट्व होता है ठीक है तो वेक्ट्व का काम क्या है वाटर स्टोरिच आयन और मॉलेक्यूल स्टोरिच एक्सक्रेटरी वेस्ट और में आधर वेस्ट चलो आणाउच सब्सक्राइब है निंदे वियुस्ट खाड़ा सब्सक्रोग्लवytt जो Rebecca理 जो वेजिदेश परने मर्ला वेस्ट और ऑर इसके अलाव और इसाiantes सब्सक्राइब हगा ठीक है तो यह हम पर आपका वेक्वल भी खदम हो गया है अब नेक्स्ट जो आपका है वह रही है आपका माइटो कॉंट्रिया ठीक है